मूवी की शुरुआत होती है एक गांव जिसका नाम वीरपल्ली होता है। यह गांव कोयले के खदान से ढका हुआ रहता है। इस गांव में कोयला का काम बहुत ज्यादा मात्रा में होता है, जिसकी वजह से पूरा गांव कोयले की काली धुआं से ढका हुआ रहता है। इस गांव में लगभग सभी मर्द नशेड़ी रहते हैं, जिसकी वजह से वहाँ सभी की बीवियां परेशान रहती है। और इस गांव में एक बार रहता है और यह बार सुबह जैसे ही खुलता है वहाँ की सारे नशेड़ी बार में दारू पीने के लिए आ जाते हैं। और इस गाँव में एक रूल रहता है कि जो भी ऊंची जाति का रहेगा वो बार के अंदर दारू पिएगा और जो भी नीचे जाति का रहेगा वो बार के बाहर दारू पिएगा। और इस गांव में उस बार का मालिक वही होता है जो कि सरपंच का चुनाव जीतता है। और अभी इस गांव का सरपंच कनकैया नाम का एक आदमी रहता है और वह बार में जैसे ही दारू पीने के लिए आता है और न्यूज देखता है तो वहाँ पता चलता है कि गवर्नमेंट दारू को बैन कर देता है, यानी दारू बेचना और पीना गैर कानूनी हो जाता है और इससे गांव के सभी लोग परेशान हो जाते हैं। लेकिन दारू बंद होने से उन सभी की बीवियां बहुत खुश रहती। फिर गांव में एक दशहरा लगता है जिसमें धरनी वेनिला को पहली बार प्यार की नजर से देखता है, क्योंकि वह उस समय बहुत ही सुंदर दिखती। उससे पहले वह वेनिला को दोस्त के नजर से ही देखता था, लेकिन जब धरनी को यह पता चलता है कि धरनी का जिगरी दोस्त सूरी वेनिला को पसंद करता है तो धरनी अपने दिल की बात वेनिला को नहीं बताता है, क्योंकि धरनी के लिए उसका दोस्त सूरी वेनिला से ज्यादा अहम रखता है। और इधर गांव में शराब के बिना सब तड़प रहे होते हैं। तभी एंट्री होता है बड़े ने मैया, जिसके पास बहुत सारा दारू रहता है और वह अपना दारू का बिजनेस फैलाना चाहता है और उसकी नजर भी गांव के उस बार पर होती, क्योंकि उसका मानना था जिसके पास बार होगा गांव का चुनाव भी वही जीतेगा, क्योंकि सब नशेड़ी रहते हैं और दारू से किसी को भी खरीदा जा सकता है। फिर वह सबको दारू का लालच देके गांव में चुनाव करवाता है और वह दारू की वजह से वह चुनाव जीत भी जाता है। फिर कुछ समय बाद बड़ेना मैया की मौत हो जाती है। बड़ेना मैया की दो बेटे होते हैं, एक राजन्ना और एक शिवन्ना, जिसमें राजन्ना सौतेला बेटा होता है। तब बड़ेना मैया की जायदाद का बंटवारा होता है, लेकिन बार का बंटवारा नहीं होता है, बल्कि चुनाव होता है। जो जीतेगा सरपंच और बार का मालिक वही होगा। तभी शिवन्ना दारू के बल पे वह चुनाव जीत जाता है। इस खेल में शिवन्ना का बेटा चिन्ना नंबैया पूरा साथ देता है, बल्कि गांव में दारू बंटवा के चुनाव जीतने का प्लान भी उसी का होता है। अगला सीन शिफ्ट होता है जिसमें दिखाता है कि अपना हीरो धरनी बड़ा हो गया है और धरनी और उसके दोस्त भी सारे नशेड़ी बन चुके हैं, क्योंकि वह सभी नशेड़ियों के बीच में ही पले बड़े हैं। वह सभी मिल के चलती ट्रेन से कोयला चुराते हैं। कोयला चुराने के बाद वो लोग पार्टी और डांस करते हैं। तभी वहाँ पुलिस आ जाती है और गुस्से में धरनी पुलिस वाले को एक झापड़ मार देता है और पुलिस वाले धरनी और उसके दोस्तों को जेल में डाल देते हैं। फिर धरनी पुलिस वालों से माफी मांगता है, तब पुलिस वाले उसे छोड़ देते हैं। अगला सीन में हमें दिखाया जाता है कि वेनिला बड़ी हो गई है और वह एक टीचर बन चुकी है और गांव वाले सभी जान गए हैं कि सूरी और वेनिला एक दूसरे से प्यार करते हैं। तभी सीन शिफ्ट होता है शिवन्ना के घर पे, जहाँ पे शिवन्ना और उसका बेटा चिन्ना नंबैया को पता चलता है कि गांव में एक सौ पचास नए वोटर आए हैं और चुनाव भी आने वाला होता है। तब शिवन्ना और उसका बेटा नए वोटरों को लालच देने के लिए दारू बंटवाता है और उन सभी को अंगूठी भी देता है। इनका चुनाव चिन्ह अंगूठी होता है और डबल लालच के लिए साथ में यह अनाउंस करता है कि गांव में एक मैच होगा, क्रिकेट मैच, और जो भी उस मैच में जीतेगा उसे अपने गांव के बार में कैशियर की जॉब दिया जाएगा। इधर वेनिला की माँ बाप वेनिला की शादी के लिए दूसरी तरफ लड़का देखते हैं, क्योंकि वह सूरी को बिल्कुल पसंद नहीं करता, क्योंकि सूरी के पास कोई काम धंधा नहीं होता है। यह बात वेनिला को जैसे ही पता चलता है तो वह सूरी से बात करने के लिए आती है और सूरी को सारा बात बताती है। तब धरनी उन दोनों की बात सुन के बहुत दुखी हो जाता है, क्योंकि उन दोनों को वह तकलीफ में नहीं देख सकता है। इसलिए वह वेनिला के माँ बाप से बात करने उनके घर चला जाता है और बोलता है कि गाँव में जो क्रिकेट मैच होने वाला है उसमें हम ही जीतने वाले हैं और कैशियर का जॉब सूरी को ही मिलेगा, तब तो शादी करवाओगी ना। तो यह बात सुन के वेनिला के घर वाले मान जाते हैं। इधर चेन्नई नंबैया कैशियर की जॉब के लिए पहले से ही एक लड़का चुन के रखता है और वह धरनी को बोलता है कि तुम ये मैच हरवा दो और उसे दारू भी देता है और बोलता है कि अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो तुम घर भी नहीं जा पाओगे, रास्ते से ही मरवा दिए जाओगे। फिर जब धरनी मैच में जाता है तो वह ठीक से नहीं खेलता है, क्योंकि उसको पता है अगर अच्छा से खेले और मैच जीत गए तो वह मुझे ही नहीं बल्कि सारे दोस्तों को ही मरवा देगा। लेकिन जब वह वेनिला को दुखी देखता है कि वह अगर मैच हार गया तो सूरी को जॉब मिलेगा नहीं और वेनिला का शादी होगा नहीं, इससे वह बहुत परेशान हो जाती है। यह परेशानी देख के धरनी को बहुत बुरा लगता है और वह मैच में अपने फुल परफॉर्म में वह खेलने लगता है और मैच जितवा देता है। तब गाँव वाला के सामने नमैया बहुत अच्छा बनने को कोशिश करता है और वहाँ से वह अनाउंस करता है कि सूरी को वह जॉब दे देंगे। अगला सीन शिफ्ट होता है वही दारू के अड्डे पे, यानी बार पे, जहाँ पे सूरी दारू लेने के लिए बार के अंदर चला जाता है। वह छोटे जाति का रहता है, फिर भी यह बात बड़े जाति वालों को पसंद नहीं आता है और वह सूरी से लड़ने लगता है। और यह जब धरनी देखता है तो उसे गुस्सा आ जाता है और वह बार के सभी लड़कों को पीट देता है। तो फिर पुलिस उन सभी को उठा के जेल ले जाता है और उनकी खूब पिटाई करता है। और शिवन्ना पुलिस को पहले बोल देता है कि इन लोगों को छोड़ना नहीं, और उन सभी के घर वाले यहाँ तक कि वेनिला सभी को छुड़ाने का पूरा प्रयास करती है, लेकिन पुलिस वाले छोड़ने का नाम नहीं लेते हैं। तभी वहाँ जेल में एंट्री होता है राजन्ना, जो कि पुलिस वालों को धमकाता है और बोलता है कि मेरे लड़कों को छोड़ दो, अगर नहीं छोड़ा तो यह पुलिस स्टेशन भी नहीं बचेगा। तो वह पुलिस वाले को उन सभी को छोड़ना पड़ जाता है। सूरी, धरनी और उसके दोस्त लोग जैसे ही जेल से बाहर आते हैं तो वह देखते हैं कि राजन्ना ने उन्हें छुड़ाया है। तो फिर वह बोलता है कि इस बार चुनाव में आप खड़ा हो, हम सभी आपको ही वोट देंगे और ये ऊंच नीच जाति के हिसाब से दारू बांटना ये सभी को बंद कराएंगे। राजन्ना नहीं मानता है, लेकिन वह किसी तरह उन्हें मना लेते हैं और बोलते हैं कि आज तक हमने आपको कभी वोट नहीं दिया, लेकिन इस बार वोट आपको ही मिलेगा और आप जीतेंगे भी। तब उन सभी की बात रखने के लिए राजन्ना मान जाता है और सभी जी जान से चुनाव की तैयारी करने लगते हैं। तब उन सभी को पता चलता है कि जितने भी गांव में वोटर है वो सभी मर्द है, कोई औरत नहीं, क्योंकि सारी औरतें मर्दों के दारू से परेशान रहती है, इसीलिए वह कभी वोट देती ही नहीं। तब राजन्ना उन सभी औरतों को यह उम्मीद दिलाता है कि वह उन्हें वोट दे, वह उन सब के लिए बहुत कुछ कर सकता है। तब इसी विश्वास के साथ वह चुनाव लड़ता है और चुनाव जीत भी जाता है। और इधर बार में सूरी की जॉब भी लग जाती है और उनके घर वाले शादी के लिए मान जाते हैं और उनकी शादी कराते हैं। तभी शादी के दौरान धरनी रोने लगता है और सूरी यह देख लेता है और उसे पता चल जाता है कि धरनी वेनिला से प्यार करता है। तब सूरी भी बहुत परेशान हो जाता है क्योंकि उसका दोस्त अपने दोस्त के लिए अपने प्यार को कुर्बान कर दिया। फिर शादी होके वेनिला और सूरी अपने घर जाते हैं, लेकिन सूरी बहुत परेशान रहता है। तब वह वहाँ से उठ के धरनी के पास जाता है, जहाँ धरनी अपने दोस्त लोग के साथ बैठ के दारू पी रहा होता है। सूरी वहाँ जैसे ही आता है तो बहुत सारे गुंडे वहाँ आ जाते हैं, हाथ में हथियार लेकर, और उसके एक दोस्त का हाथ काट देता है और सबको मारने का कोशिश करता है, लेकिन सब किसी तरह भागते हैं रात के अंधेरे में अपनी जान बचाते हुए। और वो लोग धरनी को ही मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन सूरी उसे हर समय बचाता है। वो लोग धरनी और सूरी और उसके दोस्त लोग को दौड़ा दौड़ा के मारते हैं, आधे को तो मार भी डालते हैं और धरनी के पेट में भी चाकू मार देता है, लेकिन सूरी उसे बचाते हुए साइकिल में ले जाता है। लेकिन एक धुआं वाला जगह में कोई सूरी का गर्दन उड़ा देता है। ये मोमेंट बहुत ही शॉकिंग था। धरनी परेशान हो जाता है, रोने लगता है, पता नहीं क्या करे, कुछ समझ में नहीं आता है और वह जाके छुप जाता है, क्योंकि उसका जिगरी दोस्त जिसे वह जान से भी ज्यादा चाहता है, उसी के सामने कोई उसका गर्दन काट देता है। इधर वेनिला सूरी का वेट करते रहती, लेकिन सूरी रात को नहीं आता है, बल्कि सुबह उसका लाश आता है। वेनिला बहुत बुरी तरीका से टूट जाता और फिर धरनी सूरी का अंतिम संस्कार करता है और उनके जितने भी दोस्त मरते हैं उनका भी वहाँ पे अंतिम संस्कार होता है। उसके बाद गांव में एक मीटिंग बैठता है जांच पड़ताल के लिए कि उस रात को उन सभी को दौड़ा दौड़ा के किसने मारा। तब वहाँ नंबैया धरनी पे ही इल्जाम लगा देता है, उसने ही सूरी को मारा होगा, क्योंकि धरनी नशे की हालत में बहुत कुछ करता है। एक पुलिस वाले को भी उसने एक थप्पड़ मारा था नशे की हालत। तब गांव वाले यकीन भी कर लेते। तब धरनी को भी अपने आप पे थोड़ा शक होने लगता है, लेकिन वह मानता नहीं, क्योंकि वह सूरी का कैसे कत्ल कर सकता है। तब उसे कुछ कुछ पल याद रहता है उस रात का सीन कि हम लोगों को कौन सा हथियार से मारा गया था। तब उसे याद आता है कि उसे मारते हुए एक का हथियार कुआं में गिरा है। तब वह जाता है और वह कुआं से वह हथियार निकालता है। तो जैसे ही हथियार निकालता है उसे पता चल जाता है कि उन सभी को दौड़ा दौड़ा के किसने मारा है। वह रहता है चिन्ना नंबैया। तब वह उसके घर जाता है उसे मारने के लिए, लेकिन उस समय वह एक सप्ताह के लिए कहीं बाहर जाया हुआ रहता है और उस घर में उसी की पत्नी वहाँ पे मिलती है। तो वह पूछता है कहाँ है तेरा मर्द, बताओ हम उसे मार डालेंगे। तब उसकी पत्नी बताती है कि उसका पति बहुत ही बड़ा कमीना है, वह वेनिला को मन ही मन पसंद करता है, पसंद नहीं करता है बल्कि उसके अंदर हवस रहता है वेनिला को छूने का। और वह यह बात धरनी को पूरा बता देती कि उसके दोस्त सूरी को भी उसके पति ने ही मारा है और वह गुंडे भी उसी ने भेजा था, और वह सूरी को इसलिए मारता है क्योंकि वेनिला को सिर्फ वही छू सकता है, ऐसा उसका मानना है। उसके अलावा वह किसी को भी वेनिला को छूने तक नहीं देगा। फिर निम्बैया घर जैसे ही आता है तो उसकी पत्नी उसे सारा बात बताती है कि धरनी उसके घर आया था, और वह फिर धरनी को धमकाता है कि अगर हमको कुछ किया तो वेनिला को भी जान से मार देंगे, क्योंकि वह मेरी नहीं तो किसी की नहीं। इधर वेनिला की मांग उजाड़ा जाता है, उसे विधवा बनाया जा रहा होता है। तभी धरनी आता है और वह उसे इस हालत में देखता है तो उसे देखा नहीं जाता है और उसी टाइम वह उसे मंगलसूत्र पहना देता है। और गांव वाले इससे बहुत ज्यादा गुस्सा होते हैं कि तूने एक विधवा को मंगलसूत्र कैसे पहनाया, लेकिन वेनिला के घर वालों को इससे कोई प्रॉब्लम नहीं रहता है। तब वह वेनिला को अपने घर लेके आ जाता है। वेनिला भी उस समय शौक हो जाती, वह कुछ बोल नहीं पाता और सूरी का एक कड़ा धरनी के हाथ में रहता है जिसे वह देख के खो जाती है और वह धरनी के घर आ जाती है। इधर धरनी अपने दोस्तों के साथ मिल के नंबैया को मारने का प्लानिंग करते हैं और हथियार जमा करने लगते हैं। और इधर वेनिला भी बहुत दुखी रहती है, किसी से बोलती उलती कुछ नहीं है, अपने आप में खोई रहती है और गाँव वाले भी उसे बहुत ज्यादा टॉर्चर करते हैं, यह बोल के कि तू तो विधवा हो गई है लेकिन फिर भी किसी दूसरे के साथ चली गई तो तू मेरे साथ भी रह सकती। और ऐसा करते हुए धरनी जब उस आदमी को देखता है तो उसे वह बहुत बुरी तरीके से मारता है और मारते मारते वह नंबैया के घर ले जाता है, क्योंकि वह आदमी नंबैया का घर से ही रहता है, उसी के अंडर में काम करता है। फिर इधर धरनी का दादी उसका हथियार देख लेता है और बोलती है कि तुम ये हथियार किस लिए जमा कर रहे हो, तो वह बताता है कि सूरी के कातिल को मारने के लिए। तब उसकी दादी मना करती है ऐसा करने के लिए, क्योंकि अगर धरनी को कुछ हो गया तो वह कैसे जिएगी ये बोल के, और उसे वादा भी लेती है कि तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी और वह सारा हथियार जमीन में गाड़ देती। फिर इधर समय बीतते जाता है और धीरे धीरे धरनी और वेनिला की बॉन्डिंग अच्छी होने लगती है, साथ में घूमते फिरते हैं, आते जाते हैं कहीं भी, एक दोस्त की तरह जैसे वह बचपन में दोस्त हुआ करते थे। और वेनिला भी धरनी को अपने दोस्त की तरह ही देखती है, लेकिन धरनी उसे एक पत्नी के तौर पे ही देखता है। इधर फिर से गांव में दशहरा होने वाला रहता है। नंबैया को मारने का पूरा प्लानिंग करके रखता है और नंबैया ही नहीं बल्कि उस रात जिसने भी उनके दोस्त और सूरी को मारा है उन सभी का बदला भी वह लेगा, उन सबको मारकर। तभी हमें यह पता चलता है कि अगर सिर्फ नंबैया को मारना रहता तो वह पहले मार देता, उसका मकसद उन सभी कातिल को भी मारना था, इसलिए वह इतने समय से वेट कर रहा था एक सही मौके का, और वह मौका मिलता है दशहरा का दिन। इधर दशहरा से पहले नंबैया वेनिला के घर आता है और उसे सारा कुछ बता देता है कि सूरी को उसी ने मारा है, वो भी तेरे लिए, और इस दशहरा को धरनी को ही मार दूंगा। जी हाँ, इस दशहरा वह धरनी को मारने का भी प्लानिंग करके रखता है और इधर धरनी नंबैया को मारने का प्लानिंग करके रखता है और वह बोलता है कि धरनी को मार के तुझको मैं अपने साथ रखूंगा। फिर वह वहां से चला जाता है। फिर जैसे ही दशहरा स्टार्ट होता है तो वह सभी गुंडे धरनी को मारने के लिए आ जाते हैं और उन सभी के बीच बहुत ही जबरदस्त फाइट होता है, लेकिन धरनी सबको एक एक करके मारने लगता है। तभी बहुत सारे गुंडे आ जाते हैं और धरनी को बहुत बुरी तरीके से मारते हैं, लेकिन तभी उसकी दादी ने जो हथियार जमीन में गाड़ा था उसी को वह वहां से निकालता है और सभी को मार देता है और नंबैया को भी वह बुरी तरीके से मारता है। लेकिन तभी वहां पे पुलिस आ जाती है और वह धरनी को पकड़ के ले जाते हैं, लेकिन तभी किसी तरह धरनी उन पुलिस वाले के चंगुल से छूटते हैं और वह नंबैया को आके मार देता है। तब फिर धरनी को जेल हो जाता है और वह जेल चला जाता है। जैसे वह छूट के आता है तो वह पूरा तरीका से बदल चुका होता है और इधर वेनिला भी उसका वेट कर रही होती है। धरनी जैसे ही गांव में आता है तो देखता है कि गांव बिल्कुल ही नहीं बदला, बल्कि पहले के जैसे ही माहौल है। गांव में सब अभी भी नशेड़ी है और वहाँ की औरतें की हालत बहुत ही खराब है। तो जैसे ही वह देखता है कि वहाँ की औरतों की हालत बहुत ही खराब है तो वह वहाँ के बार को जला के राख कर देता है। और यह मूवी हमें लास्ट में एक मैसेज भी देता है कि दारू सिर्फ दारू नहीं है बल्कि एक पूरे परिवार को उजाड़ के रख देता है। और मूवी यहीं पे एंड हो जाता है। तो दोस्तों आपको यह मूवी कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। मैं मिलता हूँ आपसे अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद।